Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Genius Doctor Black Belly Miss chapter 2491 To 2500। यह क्या है? हुआ याओ ने उस छोटी सी चीज को देखा जो स्पष्ट रूप से भयभीत थी। वह इतना छोटा था, दो हथेलियों के बराबर, और उसका शरीर खून से लथपथ था। वह लगातार हिल रहा था। उसकी आंखें समुद्र की तरह नीली थी, लेकिन आतंक और डर से भरी हुई थी। समुद्री आत्मा जानवर का शावक, एक नजर और जून वू याओ ने पहचान लिया कि छोटी चीज क्या थी। इतने गहन शिकार के तहत यह कल्पना करना कठिन था कि छोटा सी स्पिरिट बीस्ट शावक कैसे जीवित रहने में कामयाब रहा होगा। अदिति ने सी स्पिरिट बीस्ट के शरीर को देखा और पाया कि उसके पेट पर काटे जाने के निशान थे। यह अन्य स्थानों पर लगे घावों की तरह नहीं था जो किसी धारदार हथियार से लगे हों। उसने अनुमान लगाया कि अपने शावकों की रक्षा के लिए जानवर ने अपना पेट काट लिया और छोटे शावकों को अपने मांस और खून के भीतर छिपा लिया। यहाँ तक कि जानवर भी अपनी संतानों की रक्षा के लिए अपनी जान जोखिम में डाल सकते हैं। ऊपरी क्षेत्र के उन लोगों की तुलना समुद्री आत्मा जानवरों से भी नहीं की जा सकती। अदिति ने डरे हुए शावक को गोद में उठाया और ध्यान से उसे सहलाया। वह इसे इसलिए रख रही थी क्योंकि यह इतना छोटा और कमजोर था कि इसे छोड़ने से इसकी मृत्यु हो जाती। कियाओ चू ने कुछ पानी तैयार किया और अदिति को शावक के शरीर से खून धोने में मदद की। हालांकि वह छोटा शावक जिसने अपनी तरह की हत्या देखी थी, पानी के बेसिन में प्रवेश करने से पहले एक दुहखी करुण विलाप किया। उस कोमल दुहक ने उसके शरीर पर लगे खून के साथ शावक को और भी अधिक निराश कर दिया। अदिति ने लॉर्ड मेह मेह और बलि रक्त खरगोश को बुलाया क्योंकि वे भी जानवर थे और आकार में छोटे थे, शायद वे छोटे सी स्पिरिट शावक के डर को शांत कर सकते थे। ऐसा प्रतीत होता है कि लॉर्ड मेह मेह ने अदिति की सोच को समझ लिया था और अपनी जीभ का उपयोग छोटे शावक के शरीर से खून के निशान को धीरे से चाटने के लिए किया। बलि रक्त खरगोश ने भी भगवान मेह मेह के साथ मदद की। दो मूर्ख जानवरों के मंत्रालयों के तहत छोटे समुद्री आत्मा जानवर की दुखद विलाप धीरे धीरे गायब हो गई। हालांकि वह अभी भी भयभीत था, अपने आप में सिकुड़ रहा था और कांप रहा था। अदिति ने येशा को छोटे शावक को आराम करने के लिए जहाज के केबिन में लाने का निर्देश दिया। उन्हें अपना रास्ता थोड़ा बदलना पड़ा क्योंकि वे समुद्र पर ऊपरी क्षेत्र के साथ टकराव से बचना चाहते थे। समुद्र की स्थिति को समझना कठिन था। उनके पास यह नहीं था कि दूसरे पक्ष के पास कितने सैनिक थे और कितने जहाज थे। यदि उन्होंने सावधानीपूर्वक ध्यान नहीं दिया और कुछ को भागने की अनुमति दी तो ऊपरी क्षेत्र में घुसपैठ करने की उनकी योजना का खुलासा हो जाएगा और बहुत बाधा उत्पन्न होगी। पूर्ण निश्चितता के बिना अदिति यह जोखिम नहीं उठा सकती थी, क्योंकि वह इस सफर पर अकेली नहीं थी।
उनके चाहने वाले और उनके साथी उनके साथ थे। दस बड़े जहाजों ने धीरे धीरे अपनी दिशा बदली, खूनी क्षेत्र को पार करते हुए और खूनी समुद्र का चक्कर लगाते रहे। हर कोई किनारे पर खड़ा था और असुर के नरक के टुकड़े को देख रहा था, जो धीरे धीरे दूर जा रहा था। हर किसी का दिल कुछ न कुछ दबाता सा लग रहा था। यह ऊपरी क्षेत्र, वे उनसे नफरत कैसे नहीं कर सकते? बिना रोकटोक के नरसंहार, पूरी तरह से मानवता से रहित। आसमान में अंधेरा छा रहा था, समुद्री हवा खून के बचे खुचे निशान भी उड़ा ले जा रही थी। समुद्र की सतह के दूर होने से पिछला दृश्य इस असीम महासागर द्वारा निगल लिया गया प्रतीत होता है। इतने विशाल महासागर में अगर संयोगवश मुलाकात न होती तो ऐसे क्रूर दृश्य का सामना करना कैसे संभव होता? लेकिन कौन जानता था कि इस शांत दिखने वाले समुद्र के नीचे कितनी मौतें और पाप छिपे हुए थे। जहाज पर बत्तियां जल उठीं और जहाज चुपचाप धीरे धीरे समुद्र की सतह पर सरकने लगा। अंधेरे में एक काला बिंदु धीरे धीरे येशा के सामने दिखाई दिया जो शीर्ष पर था। जैसे ही जहाज ने दूरी कम की, काला धब्बा धीरे धीरे बढ़ता गया। ये शाह ने कुछ आश्चर्य के साथ समुद्र के अकेले द्वीप को देखा। लॉर्ड जू को तुरंत सूचित करे और पूछे कि क्या वह द्वीप पर उतरना चाहता है। एक अकेला द्वीप जो मौत के समुद्र में एक छोटी सी नाव की तरह चुपचाप दिखाई देता था। इस समय समुद्र में तेज हवा चल रही थी और शांत समुद्र पर अच्छी बारिश हुई, जिससे थोड़ी सी लहर पैदा हो गई। क्या आप द्वीप पर जाना चाहते हैं? अदिति जून वू याओ के पास खड़ी थी। उसने महीने के अधिकतर समय यात्रा की थी। यह पहली बार होगा जब वह किसी द्वीप की खोज करेगी। द्वीप का क्षेत्रफल बहुत छोटा नहीं था, पेड़ घने थे और यह निर्जन लग रहा था। एम एन जून वू याओ ने सिर हिलाया क्योंकि वहां आसन्न तूफान के बारे में कुछ चेतावनी संकेत थे। इस समय एक छोटा सा द्वीप मिल जाना उनके लिए अच्छी बात थी। विशेष रूप से रोम रुओ समुद्री बीमारी से पीड़ित थी। अगर वे जहाज के पिचिंग और रोलिंग के साथ तूफान का सामना करते तो इससे उसकी स्थिति और भी बदतर हो जाती। जून वू याओ ने उतरने का आदेश दिया। लंगर गिरा दिया गया। अधिकांश नाइट रिजीम और गोस्ट आर्मी जहाज पर ही रुके रहे। केवल ये शाह और अन्य दो ने जून वू याओ का अनुसरण किया और बाकी लोग द्वीप पर चले गए। रात्रि व्यवस्था के तीन लोगों के अलावा भूत का मुखौटा पहने एक व्यक्ति भी समूह का अनुसरण कर रहा था। वह आदमी भूत सेना का कमांडर था। उन्हें गुई हुआंग कहा जाता था और वह जून वू याओ के विश्वासपात्रों में से एक थे। वह हमेशा चुप रहता था। अदिति ने उसे कभी बोलते हुए नहीं सुना था। द्वीप बहुत शांत था। हवा चलने पर केवल पत्तों की सरसराहट सुनाई देती थी। अदिति अपने साथ सी स्पिरिट बीस्ट शावक को भी लेकर आई है। हालांकि इस समय डरे हुए छोटे लड़के की आंखों में अभी भी कुछ डर था, लेकिन उनकी शुरुआती मुलाकात की तुलना में घबराहट थोड़ी कम थी। शायद शावक को इस बात का एहसास था कि अदिति और उसके दोस्त उनका शिकार करने वाले दुश्मन नहीं हैं। और इस प्रकार छोटा लड़का इस समय काफी शांत था। जहाज पर उन्हें लगा कि द्वीप बहुत छोटा नहीं है, लेकिन एक बार जमीन पर जाने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि द्वीप का भूमि क्षेत्र काफी बड़ा था। पहली नजर में वे अंत नहीं देख सके। उनके सामने घने जंगल का रास्ता होने की उम्मीद थी। अंततः हम ठोस आधार पर हैं।
जहाज पर इतनी देर तक झूलते रहने के कारण मैं वास्तव में असहज महसूस करने लगा हूँ। मुझे लगता है कि वह सारी हलचल मेरे दिमाग को चिपचिपे पेस्ट में बदल रही है। कियाओ चू ने व्यायाम किया और अपने अंगों को ढीला कर लिया। ऊर्जा से भरपूर और हल्की बारिश से दयनीय रूप से गीला नहीं हुआ। समुद्र पर जीवन ने कमोबेश उन्हें थोड़ा असहज महसूस कराया। पहले जब वे निचले क्षेत्र से मध्य क्षेत्र की ओर भागे तो उन्होंने एक जहाज भी लिया, लेकिन यात्रा इतनी लंबी नहीं थी, लेकिन इस बार इससे उन्हें चोट लगी। अदिति छोटे जानवर को लेकर रोम रो तक चली गई। काली बिल्ली उसके कंधों पर बैठी थी। भगवान मेह मेह और रक्त बलिदान खरगोश उसके पैरों के पास करा रहे थे। रोम रो का चेहरा बेहद पीला पड़ गया था। अभी अभी अचानक हुई उल्टी के कारण उसके शरीर में थकावट की हद तक अधिक बेचैनी महसूस होने लगी। वह इस समय किनारे पर चट्टान पर बैठी हवा के बड़े बड़े झोंके में सांस ले रही थी। अभी भी बहुत बुरा लग रहा है। अदिति ने रोम रो की प्रतिक्रिया को देखा और थोड़ी सी भौहें चढ़ा ली। यह कहना अजीब था कि रोम रो पहले ठीक थे, लेकिन किसी तरह पिछले दो दिनों में अचानक समुद्री बीमारी हो गई। अदिति ने कई बार उसकी जांच की थी और उसे कोई असामान्यता नहीं मिली थी। शरीर की कमजोरी के अतिरिक्त उसे और कुछ न मालूम हुआ। ऐसा प्रतीत होता है कि यह अचानक हुई समुद्री बीमारी थी। रोंग रो ने थककर सिर हिलाया। तभी जब उन्होंने देखा किसी स्पिरिट जानवरों का वध किया जा रहा है, शायद यह खून की तेज गंध थी जिसने उसे इतना उबकाया कि उसने लगभग पित्त की उल्टी कर दी। उसके सिर में दर्द की लहरें उठीं और उसके दिल में ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई हो बोल्डर उस पर दब गया और उसके लिए सांस लेना मुश्किल हो गया। मैं आगे कुछ जांच करने जा रहा हूँ, यह देखने के लिए कि क्या द्वीप में आराम के लिए उपयुक्त गुफा है। लिटिल रो की हालत को देखते हुए उसे आज जहाज पर वापस नहीं जाना चाहिए। फेई यान का दिल दुख रहा था जब उसने दूसरों को अपना विचार सुझाया। मैं आपके साथ जाऊंगा, ये गो उसके पास चला गया। उनकी ताकत केवल अदिति और जून वू याओ से पहले थी। किसी भी खतरे का सामना करने के लिए तैयार रहना उनके लिए बेहतर होगा। ठीक है, अदिति ने अपना सिर हिलाया और रोंग रो के सामने झुककर बैठ गई। उसकी बाहों में लेटे हुए छोटे सी स्पिरिट बीस्ट ने अपनी बड़ी बड़ी आंखें फैलाईं और रोंग रो के पीले चेहरे की ओर देखा। चुपचाप उसने अपनी गीली छोटी जीभ बाहर निकाली और रोंग रो के हाथ के पिछले हिस्से को चाटा। छोटे सी स्पिरिट बीस्ट को आश्चर्य से देखते हुए रोंग रो की आंखें स्पष्ट और सुंदर बड़ी आंखों से मिली, जिससे रोंग रो के चेहरे पर मुस्कान की एक झलक उभर आई। ऐसा लगता है कि यह आपको पसंद है, अदिति ने नजरें झुका ली। सी स्पिरिट बीस्ट के शरीर का कोई तापमान नहीं था। इसका पूरा शरीर ठंडा था क्योंकि यह अधिकांश समुद्री जीवों की विशेषता थी। इस गर्म और उमस भरे मौसम में छोटे सी स्पिरिट बीस्ट को गले लगाना बिल्कुल थर्मोस्टेटिक ठंडे छोटे बर्फ के टुकड़े को गले लगाने जैसा था। यह प्यारा है, रोंग रो मुस्कुराए और छोटे सी स्पिरिट बीस्ट के सिर पर थपथपाया। ये गो और फी यान अभी भी द्वीप की खोज के बारे में चर्चा कर रहे थे, जबकि कियाओचू उनका पीछा करने की इच्छा के बारे में उपद्रव करता रहा।
घने जंगल में हल्की हल्की बारिश हो रही थी, जिससे बहुत टपकने की आवाज आ रही थी। अंधेरे में छुपी हुई दो आंखें थी जो चुपचाप समुद्र तट पर लोगों के समूह को देख रही थी, जैसे कि वह अंधेरे में छिपा हुआ चीता हो, चुपचाप बिना हर किसी को पता चले। अब तो इसका वंश चला गया, उसके बाद इसका निर्वाह कैसे होगा? रोंग रो ने छोटे सी स्पिरिट बीस्ट को देखा जो हर समय उसके हाथ को चाट रहा था, थोड़ा चिंतित महसूस कर रहा था। उसे यकीन नहीं था कि काम करना उसका मनोवैज्ञानिक कार्य था, लेकिन ऐसा लग रहा था कि इस छोटी सी चीज से उसे जो आराम मिला था, उसने उसके शरीर में महसूस होने वाली असुविधा को कम कर दिया था, जिससे उसके चेहरे पर रंग वापस आ गया। अदिति को भी इसका जवाब नहीं पता था। वह केवल अपना सिर उठा सकती थी और जून वू याओ को देख सकती थी। इतनी उम्र में सी स्पिरिट बीस्ट में मूल रूप से खुद की रक्षा करने की क्षमता नहीं होती है। भले ही यह इतना भाग्यशाली हो कि ऊपरी क्षेत्र के शिकार से बच गया हो, मृत्यु के सागर में अभी भी कई क्रूर समुद्री जानवर रहते हैं। वे समुद्री जानवर वयस्क सी स्पिरिट बीस्ट को चोट पहुंचाने में सक्षम नहीं है, लेकिन उन्हें नवजात सी स्पिरिट बीस्ट के लिए घातक माना जाता है। इसके अलावा छोटा सी स्पिरिट बीस्ट उन समुद्री जानवरों के लिए बेहद स्वादिष्ट भोजन है। अदिति की बाहों में छोटी सी चीज को देखते हुए जून वू याओ ने समझाया। ताकतवर कमजोरों पर शासन करेगा, ऐसा सिद्धांत न केवल ऊपरी क्षेत्र में मौजूद था, बल्कि जानवरों की दुनिया में भी मौजूद था। क्या हम इसे अपने साथ ला सकते हैं? अदिति ने हल्की सी विनती करते हुए पूछा। वह उस दृश्य को कभी नहीं भूल सकती जब उसने वयस्क सी स्पिरिट बीस्ट के पेट से इस छोटी सी चीज को बाहर निकाला था। मौत का तांडव खून के रंग के इर्द गिर्द छाया हुआ था और यह नन्ही सी जान ही जीवित बची थी। हालांकि जून वू याओ ने अपना सिर हिला दिया। हालांकि समुद्री आत्मा के जानवर जमीन पर रहने में सक्षम है, लेकिन लंबे समय तक समुद्र के पानी से दूर रहने से उनका जीवनकाल कम हो जाएगा। वे समुद्र से संबंधित हैं। जून वू याओ अदिति के विचार को कैसे नहीं समझेगा? निःसंदेह यदि वह कर सकता तो वह उसे अस्वीकार नहीं करता। वैसे भी अदिति के आसपास पहले से ही ऐसे बहुत से मूर्ख और प्यारे छोटे जीव मौजूद थे। दुर्भाग्य से यह सी स्पिरिट बीस्ट के लिए नहीं था। अदिति ने भौहें सिकोड़ ली। यह इतना युवा सी स्पिरिट बीस्ट था, लेकिन न तो इसे उनका पीछा करने की अनुमति थी और न ही अकेले जीवित रहने की। क्या इसकी मां ने इसे आने वाली मौत का सामना करने के लिए, इसकी रक्षा करने के लिए अपनी जान जोखिम में डाल दी थी? लेकिन अगर हम अन्य समुद्री आत्मा जानवरों को ढूंढने में सक्षम हैं, तो हम इसे उन्हें सौंपने का प्रयास कर सकते हैं। सी स्पिरिट बीस्ट पालतू जानवर है। वे अक्सर गहरे स्नेह के साथ छोटे समुद्री आत्मा जानवरों की अच्छी देखभाल करते हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह एक ही कबीले का बच्चा है या यह वह बच्चा है जिसे उन्होंने जन्म दिया है। वे छोटे सी स्पिरिट बीस्ट को पालने में अपना सारा प्रयास लगा देंगे। जून वू याओ अदिति को नाराज होते हुए नहीं देख सका और उसने आगे बढ़ना जारी रखा। वे ऊपरी क्षेत्र की तुलना में कहीं अधिक दयालु हैं। छोटे से सी स्पिरिट बीस्ट के सिर पर हाथ फेरते समय अदिति की आंखों में ठंडक की झलक दिखी। अदिति की बातों ने सभी को सन्नाटे में डाल दिया। यहाँ तक कि समुद्री आत्मा के जानवर भी अपने बच्चों का पालन पोषण करते थे और यहाँ तक कि दूसरों के बच्चों का भी पालन पोषण करते थे, लेकिन ऊपरी क्षेत्र अपने रिश्तेदारों को भी जाने नहीं देता था। वहां के लोग वास्तव में जानवरों से भी अधिक भयानक थे।
आह, ये शाह और मैं पहले टेंट लगाएंगे, अगर उन्हें गुफा नहीं मिल पाती है तो कम से कम हमारे पास बारिश से बचने के लिए जगह तो होगी। ये मेई ने ये शाह को देखा और दोनों चुपचाप तंबू लगाने के लिए जंगल में भाग गए। यह पता नहीं था कि तूफान कब आएगा, किनारे पर तंबू गाड़ना बहुत खतरनाक होगा। बारिश तेज हो रही थी, लेकिन सौभाग्य से उनकी ताकत अभी भी मौजूद थी। कुछ आध्यात्मिक शक्ति का उपयोग करके उन्होंने अपने शरीर को बारिश से अलग रखने के लिए एक वायु अवरोध बनाया। बारिश की तेज थपेड़ों ने सभी को शांत और शांत कर दिया। अंधेरे में जंगल के भीतर छुपी आंखों ने अदिति के हाथों में पले छोटे सी स्पिरिट बीस्ट को बिना पलक झपकाए देखा। जिस हाथ में खंजर था वह धीरे से उठा, लेकिन अदिति को धीरे से छोटे शावक को सहलाते देख हाथ नीचे गिर गया। उन आंखों में थोड़ी सी सावधानी थी जो तट के चारों ओर हर किसी पर नजर रख रही थी। उस क्षण तक जब जून वू याओ पलटा, उन आंखों में सदमा दर्ज हुआ। यह वही है। किनारे पर अदिति ने देखा कि छोटा जानवर रोंग रुओ को पसंद करता है और इसलिए वह रोंग रुओ को छोटे जानवर को ले जाने देना चाहती थी। कौन जानता था कि जब वह छोटे साथी को रोंग रुओ के आलिंगन में डालना चाहती थी तो छोटे सी स्पिरिट बीस्ट के चार ठंडे छोटे पैरों ने अदिति की बाह पर अपनी पकड़ मजबूत कर ली। बिल्कुल कोआला भालू की तरह उसने कसकर पकड़ लिया और जाने से इनकार कर दिया। इस सीन से वाकई अदिति को समझ नहीं आ रहा था कि हंसे या रोएं। वास्तव में बहुत चंचल बच्चा है। रोंग रो ने हल्की सी हंसी निकाली और प्राणी के थूथन पर धीरे से थपथपाया। यह छोटा सा साथी उसके करीब रहना चाहता था, लेकिन फिर भी उसने अदिति को जाने से मना कर दिया। कितनी लालची छोटी चीज है। अदिति मुस्कुराई और अपना सिर हिलाया, लेकिन अचानक उसके शरीर से एक परिचित बेचैनी अचानक उठी और पलक झपकते ही अदिति का शरीर थोड़ा कांपने लगा। उसकी बाह से भयावह नीली नसें धीरे धीरे ऊपर की ओर फैलने लगी। मियानो ब्लैक कैट की पीठ का फर्श सीधा खड़ा था। वास्तव में इसी समय अदिति पर हमला हो रहा था। हालांकि पलक झपकते ही अदिति का चेहरा सफेद पड़ गया और उसका पूरा शरीर हिलना बंद नहीं कर सका। अचानक आई स्थिति ने रोंग रो और हुआ याओ और अन्य लोगों को तुरंत स्तब्ध कर दिया। छोटी अदिति, तुम्हें क्या हो रहा है? क्या आप ठीक हो? रोंग रो ने अदिति के कांपते हुए हाथ को पकड़ते ही हैरान भाव रख दिया। जब उसने अदिति के हाथों को हिंसक नीली नसों से ढका हुआ देखा तो उसने बड़ी आंखों से जून वू याओ को देखा। क्या हो रहा था? जून वू याओ की आकृति एक पल में अदिति की तरफ दौड़ी और छोटे सी स्पिरिट बीस्ट को रोंग रो की बाहों में फेंकने के बाद उसने तुरंत अदिति को अपनी बाहों में पकड़ लिया और उसके शरीर को सहारा दिया। उन बैंगनी आंखों के भीतर की शीतलता अवर्णनीय थी। उसने एक हाथ से अदिति की पीठ पकड़ रखी थी और दूसरे हाथ से उसने अपनी डार्क स्पिरिट का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अचानक नीली नसों से ढके एक छोटे से हाथ ने जून वू याओ की कलाई को मौत की चपेट में ले लिया। जून वू याओ ने अदिति को आश्चर्य से देखा जब उसने उसे रोका। अदिति का चेहरा खून से लथपथ लग रहा था और उसके माथे पर ठंडा पसीना ढका हुआ था। उसके होंठ आश्चर्यजनक रूप से सफेद हो गए हैं, लेकिन जब उसने जून वू याओ पर अपना सिर हिलाया तो वह दृढ़ता से दर्द का विरोध कर रही थी। वह जानती थी कि जून वू याओ क्या करना चाहता था, लेकिन वह नहीं कर सका।
एक बार जब उसने उसकी अराजकता को नियंत्रित करने के लिए सोल पावर का उपयोग किया तो जून वू याओ का जीवन और मृत्यु कीड़ा एक बार फिर हमला करेगा। मुझे अपनी मदद करने दें। जून वू याओ की आवाज बहुत दर्द दबा रही थी। उसकी छोटी अदिति को कुछ पता होना चाहिए, अन्यथा वह उसे नहीं रोकती। अदिति को इतना दर्द हो रहा था कि वह कुछ बोल नहीं पा रही थी और केवल अपना सिर ही हिला पा रही थी। यदि यह वह नहीं है तो यह वह है। यदि उसे चुनना हो तो वह उसे चुनना पसंद करेगी। उसके शरीर में जो उथल पुथल मची थी वह बेहद दर्दनाक थी, लेकिन इससे उसकी जान नहीं जाएगी। लेकिन अगर जीवन और मृत्यु कीड़ा लगातार बढ़ता रहा तो इससे जून वू याओ की मृत्यु की गति तेज हो जाएगी। जैसे ही वे दोनों एक दूसरे से लड़ रहे थे, हुआ याओ और बाकी लोग जो एक तरफ खड़े थे, घबराहट के मारे पसीने पसीने हो रहे थे। अदिति के अचानक असामान्य व्यवहार से वे घबरा गए और वे इस बात से पूरी तरह अनजान थे कि क्या हुआ था। हालांकि फिलहाल वे अदिति से सवाल करने में असमर्थ थे क्योंकि वे चुपचाप एक तरफ खड़े होकर प्रार्थना कर रहे थे। अच्छा बनो, मेरी बात सुनो। मैं ठीक हूँ। जून वू याओ ने अपनी आवाज धीमी की और नरम स्वर का इस्तेमाल किया, मानो किसी छोटे बच्चे को मना रहे हों, लेकिन अदिति की अभिव्यक्ति दृढ़ थी। अराजकता तेजी से फैली और लोगों को असहाय बना दिया। नीली नसें पहले ही उसकी बाह से गर्दन तक फैल चुकी थी। उसकी पीली त्वचा पर हिंसक नीली नसें धीरे धीरे ऊपर की ओर बढ़ी, उसकी गर्दन से लेकर निचले जबड़े तक धीरे धीरे उसके गाल तक फैल गई। इंच दर इंच नसों की रेखाएं जून वू याओ के दिल पर चाकू से वार करने जैसी है। जब नीली नसों ने उसके पूरे शरीर को ढक लिया तो अदिति इतने तीव्र दर्द से पीड़ित थी कि उसकी चेतना धुंधली हो गई थी। उसने अपने दांत कसकर भींच लिए, दर्द के कारण उसकी आंखें बंद हो गई और जून वू याओ की कलाई को पकड़ने वाले हाथ को नहीं छोड़ा गया क्योंकि वह बैठी रही। ऐसा लग रहा था मानो उसके पूरे शरीर की ताकत खत्म हो गई हो। रोंग रो, जून वू याओ की आवाज दबी हुई भावनाओं से कांप रही थी। यहाँ रोंग रो आश्चर्यचकित था। उसका हाथ खींचो। जून वू याओ ने अपनी आंखें मूंद ली, चाहे अदिति सहमत हो या नहीं, उसे यह करना ही था। रोंग रो की अभिव्यक्ति में आंतरिक संघर्ष के संकेत दिखे। हालांकि वह नहीं जानती थी कि वास्तव में अदिति के साथ क्या हो रहा है, वह देख सकती थी कि जून वू याओ को अदिति की मदद करनी थी, हालांकि अदिति उसके ऐसा करने के विरोध में थी। इस बात की प्रबल संभावना थी कि जून वू याओ मदद करके खुद को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा सकता है। जल्दी जून वू याओ ने ऊपर देखा, उसकी बैंगनी आंखें खून से लथपथ थी और बहुत डरावनी लग रही थी। रोंग रो ने और देरी करने की हिम्मत नहीं की क्योंकि अदिति की वर्तमान स्थिति ने उसे व्यथित कर दिया था। उसने जल्दी से छोटे सी स्पिरिट बीस्ट को नीचे रखा और अदिति का हाथ खींचने के लिए आगे बढ़ी। हालांकि अदिति का हाथ मौत की चपेट में था, उसने जून वू याओ की कलाई को बेहद कसकर पकड़ रखा था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि रोंग रो ने कितना जोर से खींचा, वह दृढ़ता से जकड़ा हुआ था। रोंग रो ने अपनी आध्यात्मिक शक्ति का उपयोग करके अपना हाथ खोलने की हिम्मत नहीं की क्योंकि इससे अदिति के हाथ की हड्डियों को चोट लग सकती थी। छोटी अदिति, जाने दो। मेरी बात सुनो, मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ। कुछ भी बुरा नहीं होगा। अच्छे बनो और अपना हाथ छोड़ दो, ठीक है। जून वू याओ केवल अपने दिल के दर्द को दबा सका और धीरे से उसे मना लिया। केवल इस बिंदु पर अदिति की अपनी चेतना पर कोई पकड़ नहीं रह गई थी। वह बिल्कुल भी नहीं सुन सकी कि वह क्या कह रहा था।
जब हर कोई कुछ भी करने की जल्दी में था, अचानक जंगल की ओर से एक काली छाया फूट पड़ी। हुआ याओ और फैन झुओ सतर्कता के क्षण में जून वू याओ और अन्य लोगों के सामने सुरक्षात्मक रूप से खड़े हो गए। उनकी आंखों के सामने अजीब कपड़े पहने एक शख्स आ गया। उस व्यक्ति का सिर बड़ा नहीं था और उसने तराजू से बना हल्का कवच पहन रखा था, चेहरे पर हल्के नीले रंग का मुखौटा था और पीछे एक लंबा धनुष था। यह देखने में एक अजीब दृश्य था। यह द्वीप वास्तव में बाधित था। हुआ याओ और फैन झुओ ने आराम करने की हिम्मत नहीं की। इस समय अदिति बहुत बुरी स्थिति में थी और किसी भी हमले का सामना नहीं कर सकती थी। दोनों व्यक्ति तुरंत अपनी जगह पर खड़े हो गए, किसी भी समय हमला करने के लिए तैयार। ऐसा प्रतीत हुआ कि उस व्यक्ति ने उनकी सावधानी को नोटिस किया और चमड़े के दस्तानों में लिपटी अंगुलियों को फैलाकर अपने हाथ उठाए, हुआ याओ और अन्य लोगों को संकेत देने के लिए कि उसका कोई दुर्भावनापूर्ण इरादा नहीं था। मेरा कोई बुरा इरादा नहीं है, मैं तो बस उसकी मदद करना चाहता हूँ, नकाब के पीछे से एक सौम्य महिला की आवाज सुनाई दी। हुआ याओ और अन्य लोगों ने उसकी बात नहीं मानी और उसे संदेह की दृष्टि से देखते रहे। उसकी आत्मिक शक्ति और आध्यात्मिक शक्ति एक दूसरे के साथ संघर्ष में है। अगर हम बाधाओं को तेजी से नहीं हटाते हैं तो यह उसे गंभीर नुकसान पहुंचाएगा। मैं आपका दुश्मन नहीं हूं, आपके प्रति मेरी कोई बुरी मंशा नहीं है, वह रहस्यमय महिला बोली। उसकी आवाज हल्की थी लेकिन उसमें कोई स्त्री सौम्यता नहीं थी, बल्कि वह कुछ हद तक वीर लग रही थी। आप कौन है? जून वू याओ ने इस समय बात की। अदिति द्वारा उसकी मदद का विरोध करने के कारण वह कुछ नहीं कर सका। उस व्यक्ति ने जून वू याओ की ओर देखा जिसने बात की थी और गहरी सांस लेते हुए कहा, ये जो मैं तुम्हारे बारे में जानता हूँ। आप शायद मुझे नहीं जानते, लेकिन हमें एक बात समान है, हम ऊपरी क्षेत्र के दुश्मन हैं। यदि आप मुझ पर विश्वास करते हैं तो मैं आपकी सहायता कर सकता हूँ। वास्तव में आप कौन हैं? जून वू याओ ने अपनी आवाज धीमी कर ली। यह व्यक्ति उसे कैसे जानता था? ऊपरी क्षेत्र का शत्रु। महिला ने देखा कि जून वू याओ ने देर से अपनी सुरक्षा कम करने से इनकार कर दिया, इसलिए उसने अपनी कमर से एक चांदी जैसी सफेद अंगूठी निकाली। जून वू याओ की नजर रिंग पर पड़ी और उनमें थोड़ा बदलाव आया। पवित्र महिला कबीला? हाँ, महिला ने कहा। शुद्ध रक्त पवित्र युवती जो एक हजार साल पहले ऊपरी क्षेत्र से भाग गई थी, जून वू याओ ने अचानक पूछा। वह व्यक्ति स्तब्ध रह गया और एक पल चुप रहने के बाद फूट फूट कर मुस्कुराया और बोला, यह मैं हूँ। उसे आने दो, जून वू याओ ने कहा। हुआ याओ और बाकी लोग आश्चर्यचकित थे क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि यह व्यक्ति कौन था, लेकिन फिर भी जून वू याओ ने उसकी पहचान स्वीकार कर ली। जून वू याओ ने भी उस पर विश्वास किया, इसलिए स्वाभाविक रूप से उन्होंने आगे उसे बाधित नहीं किया। जैसे ही वह अदिति की आकृति के पास पहुंची, उस व्यक्ति ने चुपचाप एक सांस छोड़ी। रोंग रो ने उत्सुकता से उसकी ओर देखा। हल्के नीले मुखौटे ने उसकी विशेषताओं को छिपा दिया, केवल शांत और सुंदर आंखों की एक जोड़ी को प्रकट किया। हालांकि कोई नहीं जानता था कि वह कैसी दिखती थी, लेकिन इस जोड़ी आंखों के आधार पर यह अनुमान लगाना कठिन नहीं था कि उस व्यक्ति की शक्ल कितनी निखरी होगी।
जून वू याओ ने रोंग रुओ की ओर थोड़ा सिर हिलाया और तभी उसने अदिति से अपना हाथ छुड़ाया और एक कदम पीछे हट गई। तुम्हें उसकी हालत कैसे पता चली? जून वू याओ ने दूसरे व्यक्ति को सावधानी से देखा। व्यक्ति बोला, क्योंकि वह पहली व्यक्ति नहीं है जो परस्पर विरोधी शक्तियों से पीड़ित है। यदि मेरे पास सोल वर्ल्ड की खेती नहीं थी तो लॉर्ड जू ने कैसे सोचा कि मैं उस समय ऊपरी क्षेत्र से भागने में कामयाब हो जाऊंगा? जून वू याओ की आंखों में थोड़ा आश्चर्य था। अप्रत्याशित रूप से इस व्यक्ति ने वास्तव में लिटिल अदिति जैसा ही तरीका चुना। अदिति की हालत देखता रहा। फिर उसने एक जीर्णशीर्ण कॉस्मोस बोरे से दवा की एक शीशी निकाली। उसका मुंह खोलो। वह क्या है? जून वू याओ ने पूछा। सी स्पिरिट बीस्ट का स्पिरिट न्यूक्लियस, यह शक्तियों के टकराव के कारण होने वाले आंदोलन से राहत दिला सकता है। आप स्पिरिट न्यूक्लियस प्राप्त कर सकते हैं। जून वू याओ ने उस व्यक्ति की आंखों में देखा। समझाने का समय नहीं है। विश्वास न हो तो उस व्यक्ति ने उसका नकाब उठाया और उसके मुंह में दवा डाली और पी गया। अपना मुखौटा वापस रखते हुए उसने जून वू याओ को गंभीरता से देखा। छोटी अदिति का मुंह खोलो। जून वू याओ ने रोंग रुओ को निर्देश दिया। रोंग रुओ तुरंत आगे बढ़े और यथासंभव धीरे से प्रीड ने अदिति का कसकर बंद मुंह खोला और उस व्यक्ति ने तुरंत उसके मुंह में दवा डाल दी। अदिति के मुंह में दवा डालने के बाद वह व्यक्ति एक तरफ हट गया और अदिति के पूरे शरीर में फैली नसें चमत्कारिक ढंग से खत्म हो गई। अदिति को देखते समय रोंग रुओ को राहत की लहर महसूस हुई और उसकी कसी हुई हृदय की डोरियां शिथिल हो गई। मैंने आपसे झूठ नहीं बोला, उस व्यक्ति ने कहा। जून वू याओ ने हल्के से अपना सिर हिलाया। धन्यवाद। ये कुछ नहीं है। मेरे दुश्मन का दुश्मन मेरा दोस्त है, उस व्यक्ति ने चिढ़कर कहा। धीरे धीरे अदिति की हालत बेहतर होती गई। जैसे जैसे दर्द कम होने लगा, उसके चेहरे का रंग भी वापस आ गया। जैसे ही अदिति ने अपनी आंखें खोली, उसने जून वू याओ की ओर देखा। जब उसने देखा कि उसने अभी भी जून वू याओ का हाथ पकड़ रखा है, तभी उसकी आंखों में बेचैनी गायब हो गई। तुमने मुझे इतनी जोर से पकड़ लिया, बताओ मैं कैसे हिल सकता हूँ? चिंता मत करो, इस बार मैं नहीं, वह थी। जून वू याओ को उसकी प्रतिक्रिया देखकर तुरंत पता चल गया कि अदिति किस बात को लेकर चिंतित है। वह हल्की सी हंसी उड़ाने से खुद को नहीं रोक सका। तभी अदिति की नजर उस महिला पर पड़ी जो विचित्र कपड़े पहने एक तरफ खड़ी थी। उसकी आंखों में थोड़ी उलझन थी। आपके शरीर में अराजक ऊर्जा की स्थिति गंभीर रूप से खराब है। मुझे नहीं पता कि आपने इसे दबाने के लिए क्या तरीका अपनाया, लेकिन यह लंबे समय तक नहीं चल सकता। यदि आप इसे जल्द से जल्द पूरी तरह से हल नहीं करते हैं तो आप लंबे समय तक जीवित नहीं रहेंगे। अदिति को होश में आता देख वह व्यक्ति उसे याद दिलाए बिना नहीं रह सका। उन्होंने स्वयं भी सोल वर्ल्ड की पद्धति से खेती की थी, लेकिन अदिति की स्थिति की तुलना में उनकी स्थिति काफी हल्की थी। ये बताना मुश्किल नहीं था कि अदिति की उम्र ज्यादा नहीं थी। वह वास्तव में कल्पना भी नहीं कर सकती थी कि इतनी कम उम्र की लड़की इतनी डरावनी हद तक अराजक ऊर्जा कैसे विकसित करेगी और वास्तव में उसने खुद को मौत के मुंह में धकेलने में सक्षम होने के लिए कौन सी अमानवीय खेती की होगी। महिला के शब्दों से रोंग रुओ और अन्य लोगों का चेहरा तुरंत पीला पड़ गया जो एक तरफ खड़े थे। आप अराजक ऊर्जा के बारे में जानते हैं? अदिति ने आश्चर्य से उस महिला की ओर देखा। महिला ने सिर हिलाया।
आपकी ही तरह मैंने भी इसी विधि से खेती की थी, लेकिन आपकी तरह पागल नहीं। आपकी स्थिति को देखकर आप परिणामों के बारे में सोचे बिना गहन साधना से गुजर सकते हैं। यहाँ आपके लिए मेरी सलाह है, अपनी सीमाएं जानें। निश्चित रूप से शक्तिशाली ताकत होना अच्छी बात है, लेकिन एक बार जब आप अपना जीवन खो देते हैं तो आप कुछ नहीं कर सकते। यह कुछ अजीब था क्योंकि यह स्पष्ट रूप से पहली बार था जब वह इस छोटी लड़की से मिली थी, लेकिन वास्तविक कारणों को जाने बिना ऐसा लग रहा था कि उसके मन में उसके प्रति गहरा लगाव है। सबसे पहले उसने उसे बचाने के तुरंत बाद जाने की योजना बनाई, लेकिन अदिति को देखने के बाद उसके कदम भारी हो गए और ये शब्द उसके मुंह से अनियंत्रित रूप से निकल गए। मैंने खेती बंद कर दी है। हालांकि महिला की आवाज सपाट थी, फिर भी अदिति उसकी बातों में दयालुता महसूस कर पा रही थी। खेती बंद करना कोई रास्ता नहीं है। काफी देर तक चुप रहने के बाद महिला ने अपने कॉस्मोस बोरे से नशीली दवा की शीशी निकाली और अदिति को दे दी। यह सी स्पिरिट बीस्ट के स्पिरिट कोर से बनी दवा है। यह अराजक ऊर्जा द्वारा लाए गए दर्द को अस्थायी रूप से दबाने में सक्षम है। यह बीमारी का इलाज नहीं कर सकता। अब आपकी स्थिति के साथ आप इसे हल करने का तरीका केवल सोल वर्ल्ड में ही पा सकते हैं। अदिति ने आश्चर्य से उस महिला की ओर देखा जिसने नकाब पहना हुआ था। अगर महिला नहीं बोलती तो उसके कपड़े पहनने के तरीके को देखकर यह बताना वाकई मुश्किल था कि वह व्यक्ति एक महिला थी। धन्यवाद, अदिति ने कमजोर स्वर में कहा। न जाने क्यों महिला को अचानक हंसने का ख्याल आया। उस समय बिजली चमक रही थी और गड़गड़ाहट हो रही थी, जिससे पता चल रहा था कि तूफान बस आने ही वाला है। हवा जो मूल रूप से गर्म और धीमी थी, लगातार तेज बारिश के साथ तेज और क्रूर हवा में बदल गई। यदि आप लोग अपने जहाजों पर वापस नहीं जा रहे हैं तो थोड़ा आराम करने के लिए मेरे पीछे मेरी गुफा तक आइए। महिला को यह नहीं पता था कि वह इतनी दयालु और मिलनसार क्यों हो गई, जबकि शुरुआत में यह उसका अपमानजनक व्यवहार था, लेकिन जब वह पहले ही अपने शब्दों को जाहिर कर चुकी थी तो उसके पास अपने शब्दों को वापस लेने का कोई रास्ता नहीं था। धन्यवाद, जून वू याओ ने आगे गिरावट नहीं की और अदिति को उठाकर खड़ा हो गया। संयोग से ये शाह और फी यान स्थिति को समझ नहीं पाने के कारण जल्दी से वापस आ गए। उन्हें महिला ने घने जंगल में खींच लिया। मूसलाधार बारिश के बीच तेज हवाएं चली, बादल गरजे और बिजली चमकी। मौत के समुद्र का पहले से ही अंधेरा उदास आसमान अब गड़गड़ाहट और बिजली से भर गया था। घने जंगल के भीतर वह अजीब महिला फुर्तीली और फुर्तीली थी, मानो वह घने जंगल में रहने वाला एक काला तेंदुआ हो। वह सभी संकीर्ण अंतरालों से आसानी से गुजर गई। जून वू याओ ने अपनी आध्यात्मिक शक्तियों का उपयोग करके एक अवरोध बनाया जिसने उसे और अदिति को हवा और बारिश से बचाया। जून वू याओ की नजर महिला की आकृति पर पड़ी, उसकी आंखों में संदेह की झलक थी। वह कौन है? अदिति ने असमंजस में जून वू याओ को देखा, इस व्यक्ति की अचानक उपस्थिति जिसने उनके प्रति कोई गलत इरादा नहीं रखा था। जून वू याओ ने समझाया, ऊपरी क्षेत्र में केवल बेवकूफ और मूर्ख ही नहीं है।
एक संप्रदाय है जिसे पवित्र मेडेन जनजाति कहा जाता है। पूरे संप्रदाय में केवल स्त्रियां ही हैं। ऐसा कहा जाता है कि उनका रक्त शुद्ध है और वे देवताओं के प्रति सबसे अधिक आस्थावान है। ऊपरी क्षेत्र में उनकी ऊंची प्रतिष्ठा है और पूरी जनजाति पवित्र पर्वत की रक्षा के लिए समर्पित है, इसलिए वे शायद ही कभी पहाड़ से नीचे जाते हैं। क्या आप अब भी याद कर सकते हैं कि तीन लोगों के रक्त बलिदान की शर्तों में से एक यह है कि पवित्र युवती संप्रदाय की पवित्र वर्जन पूर्ण समारोह करती है? अदिति ने सिर हिलाया। हजारों वर्षों के दौरान पवित्र युवती संप्रदाय में केवल दो पवित्र युवतियों का जन्म हुआ। एक है लुओ किंगचेंग। हालांकि भले ही लुओ किंगचेंग एक शुद्ध रक्त वाली पवित्र युवती थी, लेकिन वह सबसे रूढ़िवादी नहीं है। दूसरा सबसे रूढ़िवादी व्यक्ति है, लेकिन एक हजार साल पहले वह व्यक्ति अचानक दलबदल कर गया। ऐसा प्रतीत होता है कि वह ऊपरी क्षेत्र से वाष्पित हो गई है। मैं उस व्यक्ति से नहीं मिला हूं, लेकिन मैं शुद्ध रक्त पवित्र युवती अंगूठी को पहचानता हूं। वह वही है जिसने उन वर्षों पहले शुद्ध रक्त वाली पवित्र युवती को त्याग दिया था। जून वू याओ ने मुस्कुराते हुए कहा, अगर उसे नहीं पता होता कि यह व्यक्ति ऊपरी क्षेत्र का शत्रु है तो वह उसे अदिति के पास नहीं जाने देता। उसने दलबदल क्यों किया, अदिति को अभी भी संदेह था। कहने का मतलब यह था कि उस तरह के माहौल से बच पाना और इतनी महत्वपूर्ण पहचान के साथ इस व्यक्ति की क्षमता को कम नहीं आंका जा सकता था। पता नहीं, बस वह विद्रोह करना चाहती थी। पवित्र पर्वत की रखवाली कर रही डरी हुई युवतियों के एक समूह को मारकर भाग गई। इतना तो स्पष्ट था। जून वू याओ को दूसरों के व्यवसाय की परवाह नहीं थी और वास्तव में क्या हुआ यह जानने के लिए उसने ज्यादा प्रयास नहीं किया। वह बस इसका सार जानता था। अदिति ने एक बार फिर सिर हिलाया। कियाओ चू और बाकी लोग जो स्थिति को नहीं जानते थे, उन्हें केवल रोंग रो के माध्यम से चिंताजनक स्थिति के बारे में पता चला, और जब उन्हें पता चला कि वह वर्तमान खतरे में नहीं थी तो उन सभी ने राहत की सांस ली। ये शाह और ये मेई ने क्रमशः लॉर्ड मेह मेह और रक्त बलिदान खरगोश को पकड़ रखा था। इन दोनों मूर्ख शिशुओं को पिछले कुछ वर्षों में विशेष रूप से तकिया के रूप में इस्तेमाल किया गया है और इसलिए वे बहुत सहयोगी थे। जब वे समूह के बीच में चल रहे थे तो रोंग रो ने छोटे सी स्पिरिट बीस्ट को पकड़ रखा था। ऐसा लगता है कि उसकी पिछली बुरी भावनाएं गायब हो गई हैं। काफी देर तक चलने के बाद आखिरकार वह महिला एक गुफा के सामने रुकी। गुफा बड़ी लग रही थी और बाहर एक विशाल पेड़ था। महिला गुफा के प्रवेश द्वार पर इंतजार कर रही थी और उसने देखा कि अदिति और अन्य लोगों ने उसे पकड़ लिया है और वह गुफा में चलना जारी रखा। गुफा बिल्कुल अंधेरी थी, ऐसा लग रहा था जैसे कोई अथाह गड्ढा हो। सौभाग्य से वे कमजोर नहीं थे, इसलिए घने अंधेरे में भी वे आगे का रास्ता देख पा रहे थे। बाहर से गुफा बहुत गहरी नहीं लगती थी, लेकिन लोग काफी देर तक चलते रहे, लेकिन उन्हें अंत नजर नहीं आया। सड़क झुकी हुई लग रही थी, लेकिन उन्हें स्थिति का अंदाजा नहीं था और वे केवल महिला का पीछा करते रहे।
बहुत देर तक अंधेरे में रहने के बाद अचानक उनकी आंखों के सामने एक छोटी सी रोशनी दिखाई दी। सबकी आंखों के सामने रोशनी का बादल फैल गया। अंधेरे के पीछे अपनी ही एक दुनिया थी। यह एक बड़ी पानी के नीचे की गुफा थी, जो एक विशाल प्रभामंडल द्वारा समर्थित थी, जैसे कि यह समुद्र के तल में विद्यमान कोई आर्केडिया हो। वहाँ कई छोटे छोटे हल्के हरे रंग के जीव थे जो पूरी तरह से समुद्री शैवाल से ढके हुए समुद्र तल पर लोट रहे थे और खेल रहे थे। इस तस्वीर ने एक नज़र में ही सभी को हैरान कर दिया था। इस पानी के नीचे की दुनिया में लगभग सौ छोटे सी स्पिरिट जानवर इकट्ठा हो रहे थे, खेल रहे थे और एक दूसरे के साथ खिलवाड़ कर रहे थे, जबकि कुछ वयस्क सी स्पिरिट जानवर चुपचाप जमीन पर लेटे हुए थे, उन छोटी चीजों को प्यार और धीरे से देख रहे थे। यहाँ है। रोंग रो अपने सामने का दृश्य देखकर चकित थी। अपनी आंखों में चमकती मुस्कान के साथ महिला ने मुड़कर कहा, समुद्री आत्मा जानवरों के आश्रय में आपका स्वागत है। सभी समुद्री आत्मा जानवर समर्थित पानी के नीचे की दुनिया में शांति से आराम कर रहे थे। रोंग रो की बाहों में ले जाए जा रहे छोटे सी स्पिरिट बीस्ट की आंखें उस पल चमकने लगी जब उसने अपने साथी साथियों को देखा। उसके चार छोटे पंजे खुजलाते रहे, खुद को नीचे गिराने की कोशिश करते रहे। जल्दी से रोंग रो ने इसे नीचे रख दिया। जैसे ही वह जमीन पर गिरा, वह छोटी सी चीज सीधे अपने साथियों की ओर झपट पड़ी। पहले तो मैं काफी चिंतित हो गया जब मैंने देखा कि कोई द्वीप पर आया है। जब मैंने देखा कि आप लोगों ने छोटे सी स्पिरिट बीस्ट के साथ अच्छा व्यवहार किया है तो मुझे राहत महसूस हुई और जब तक मैंने लॉर्ड ये जू को नहीं देखा तब तक मुझे एहसास हुआ कि आप लोग मेरे दुश्मन नहीं हैं। महिला ने अपना शरीर घुमाया और उनकी ओर देखा। यह एक दुर्घटना थी कि वह उन्हें यहाँ ले आई, लेकिन उसे इसका अफसोस नहीं था। वह छोटे सी स्पिरिट बीस्ट के प्रति उनकी देखभाल को महसूस कर सकती थी। उसने अभी अभी उनकी बातचीत भी सुनी थी जब वे समुद्र तट पर थे, बिना एक भी शब्द गंवाए। चूंकि वे छोटे सी स्पिरिट बीस्ट के अस्तित्व के बारे में चिंतित थे, इसलिए वह उन्हें तब जवाब देती थी। वास्तव में ऐसी एक जगह है। यह आश्चर्यजनक है। कियाओ चू ने जादुई पानी के नीचे की दुनिया की प्रशंसा करते हुए अपनी आंखें चौड़ी की। स्वर्ग को समुद्र के पानी से अलग करने वाली अदृश्य शक्ति की एक परत थी। चारों ओर नजर डालें, समुद्र बहुत साफ और अलग था। प्रभामंडल की रोशनी में उनके चारों ओर का समुद्र अधिक चमकीला हो गया, जिससे दृश्यमान क्षेत्र का विस्तार हुआ। समुद्र में मछलियां तैर रही थी, मानो वे उनकी पहुंच के भीतर ही हों। जून वू याओ ने अदिति को निराश किया ताकि वह पानी के नीचे की चमत्कारी दुनिया का आनंद ले सके। जून वू याओ ने अचानक कहा, कोई आश्चर्य नहीं कि आप सी स्पिरिट बीस्ट की आत्मा को प्राप्त करने में सक्षम है। महिला ने बस हल्का सा सिर हिलाया। सी स्पिरिट बीस्ट एक अनोखा समुद्री जीवन था। इसकी विशेष शारीरिक संरचना के कारण यह आध्यात्मिक जीवन और जीवित चीज के बीच रहता था। प्रत्येक परिपक्व सी स्पिरिट बीस्ट अपने शरीर में एक स्पिरिट कोर को संघनित करेगा। ऐसा कहा जाता था कि spirit core sea spirit beast का सबसे मूल्यवान खजाना था और इसने एक बार ऊपरी क्षेत्र के लोगों को इसे पाने के बारे में पागलपन से सोचने पर मजबूर कर दिया था। हालांकि सी स्पिरिट बीस्ट में एक विशेष विशेषता थी।
जब उन्हें पता चला कि वे खतरे में हैं और मारे जाने का भाग्य उनका इंतजार कर रहा है, तो सबसे पहले उन्होंने जो किया वह था अपने शरीर के अंदर की आत्मा को तोड़ना। एक बार सी स्पिरिट बीस्ट में स्पिरिट कोर टूट गया तो कुछ क्षण बाद इसे सी स्पिरिट बीस्ट के शरीर में समाहित कर लिया जाएगा। इसलिए ऊपरी क्षेत्र के लिए आत्मा का मूल प्राप्त करना लगभग असंभव था। यह वास्तव में आत्मा के मूल की बहुमूल्यता के कारण था, जिसने किसी के शरीर में जो प्रभाव दिखाया वह उल्लेखनीय रूप से शानदार था। भले ही इसका उपयोग स्वास्थ्य लाभ या आत्मा उपचार में किया गया हो, इसका जो प्रभाव दिखा वह अत्यधिक मजबूत था। ऐसा कहा जाता है कि यह सबसे मूल्यवान खजानों में से एक है जिसके बारे में ऊपरी क्षेत्र ने कभी सपना देखा होगा। उन स्पिरिट कोर को सी स्पिरिट बीस्ट द्वारा छोड़ दिया गया है जो पहले ही मर चुके हैं। यदि ये कोर नहीं होते तो मैं आज तक जीवित नहीं रह पाता। उस वर्ष जब मैं ऊपरी क्षेत्र से भाग निकला तो मैं बुरी तरह घायल हो गया था। मैं उसी क्षण मरने के लिए तैयार था जब मैं समुद्र में गिरा था। लेकिन मैंने यह नहीं सोचा था कि समुद्री आत्मा वाले जानवर मुझे बचा लेंगे। वे मेरे रक्षक हैं, महिला ने उन सी स्पिरिट बीस्ट को धीरे से देखते हुए धीरे धीरे बताया। अपनी पहचान के साथ ऊपरी दायरे से भागने के लिए कोई भी सामान्य व्यक्ति उस कीमत की कल्पना नहीं कर सकता जो उसे चुकानी पड़ी। महिला ने बस इसका जिक्र किया, लेकिन विस्तार से नहीं बताया। कियाओचू और अन्य जनों ने अभी अभी सी स्पिरिट बीस्ट का वध देखा था। इतने सारे जीवन सी स्पिरिट बीस्ट को फोरलिक करते हुए देखकर उनका मूड बहुत बेहतर हो गया। छोटे सी स्पिरिट बीस्ट में अजनबियों के प्रति किसी भी प्रकार की सावधानी नहीं थी क्योंकि वे एक साथ इकट्ठे हुए थे और जिज्ञासा से मंत्रमुग्ध होकर नए मेहमानों को देख रहे थे। हालांकि उन वयस्क समुद्री आत्मा जानवरों की आंखों में सतर्कता का संकेत था, लेकिन उन्होंने फिर भी कोई आक्रामक कार्रवाई नहीं की। रोंग रो को इस प्रकार के दयालु और जादुई जीव पसंद थे क्योंकि वह झुकती थी और उन छोटे समुद्री आत्मा जानवरों के साथ खेलती थी। लॉर्ड मेह मेह और रक्त बलिदान खरगोश सबसे लोकप्रिय अतिथि बने। वे सी स्पिरिट जानवर जो समान आकार के थे, जैसे जैसे वे करीब आते गए उन्होंने उन्हें घेर लिया। दोनों मूर्ख जानवरों को इधर उधर सूंघने लगे, जिससे दोनों जानवर एक ही स्थान पर टिके रहने के लिए मजबूर हो गए। लॉर्ड मेह मेह और रक्त बलिदान खरगोश छोटे दिख सकते हैं, लेकिन वे पूरी तरह से वयस्क आत्मा जानवर थे। हालांकि वे छोटे स्पिरिट बीस्ट शावकों के झुंड से घिरे हुए थे और इससे वे असहाय हो गए थे। एक छोटे सी स्पिरिट बीस्ट ने लॉर्ड मेह मेह के बट के पीछे रोइंदार छोटी पूंछ को देखा। उसकी आंखें चमक उठीं क्योंकि उसने अचानक अपना मुंह खोला और लॉर्ड मेह मेह की पूंछ को काट लिया। मेह मेह लॉर्ड मेह मेह तुरंत घबरा गए। ये छोटे सी स्पिरिट जानवर इतने नाजुक थे कि वे लॉर्ड मेह मेह की मार को सहन करने में सक्षम नहीं थे, इसलिए वह केवल दर्द के आंसू बहा सकता था, जबकि वह बेतहाशा इधर उधर भाग रहा था, छोटे शावक को हिलाने की कोशिश कर रहा था। हालांकि शावक ने अपनी पूंछ छोड़ने से इनकार कर दिया। जो देखा गया वह एक गोल सफेद वस्तु थी जो पूरे रास्ते विलाप कर रही थी, जबकि एक बेवकूफ छोटी सी गेंद उसके बट से चिपकी हुई थी। अदिति को सामने का दृश्य देखकर बहुत गुदगुदी हुई और यद्यपि उसने सी स्पिरिट बीस्ट के साथ ज्यादा समय नहीं बिताया था, फिर भी वह उन्हें काफी पसंद करती थी। जब तक जून वू सिर्फ उन्हें पसंद करती थी, जून वू याओ भी उन्हें सहन करता था और वह हर चीज के उसके आनंद में खलल नहीं डालता था। जैसे ही अन्य लोगों ने छोटे सी स्पिरिट शावकों के साथ बातचीत करने की कोशिश की, महिला की नजर अनायास ही अदिति पर पड़ी।
अदिति का लुक लाजवाब था और वह इतनी मंत्रमुग्ध कर देने वाली थी कि जब वह बेहद खूबसूरत दिखने वाली जून वू याओ के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी थी तो कोई भी एक दूसरे से कमतर नहीं था। उसका चेहरा ठंडा था और उसका स्वभाव उदासीनता का था और उसके करीब जाना मुश्किल लग रहा था, लेकिन इस समय छोटे सी स्पिरिट बीस्ट की जीवंतता के कारण अदिति के चेहरे पर एक फीकी मुस्कान थी। मुस्कुराहट ने उसके चेहरे की विशेषताओं को नरम और सुंदर बना दिया। अदिति को देखते ही महिला को थोड़ा आश्चर्य महसूस हुआ। वह नहीं जानती थी कि उस आकर्षक मंद मंद मुस्कुराते चेहरे ने उस महिला के भीतर एक अकल्पनीय अपनापन क्यों पैदा कर दिया। ये जीव, आप ऊपरी क्षेत्र में जा रहे हैं। महिला अपनी भावनाओं से हैरान थी और उसने विषय बदलने का फैसला किया, जैसा कि उसने जून वुयाओ से पूछा था। एमएन, क्योंकि दूसरे पक्ष ने अदिति को बचाया, महिला के प्रति जून वुयाओ का रवैया भी विनम्र था। महिला की आंखों में असमंजस की स्थिति उभर आई। चूंकि आप ऊपरी क्षेत्र से भाग गए हैं, तो वहां वापस क्यों जाएं? वह आपके लिए जगह नहीं है। लगता है तुम्हें कुछ पता है। जून वू याओ ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। जब सेक्रेड मेडन भाग निकली, ऊपरी क्षेत्र ने अभी तक अपना लक्ष्य प्रकट नहीं किया था। यहाँ तक कि स्वयं जून वू याओ को भी नहीं पता था कि वह रक्त बलिदान के लिए मध्यस्थ बनेगा। महिला ने जवाब दिया, यदि नहीं तो आपने ऐसा क्यों सोचा कि मैं भागना चाहता हूँ? हालांकि सी स्पिरिट बीस्ट बोल नहीं सकते, लेकिन उनकी चेतना बहुत मजबूत होती है। वे मुझे ऊपरी क्षेत्र के बारे में सब कुछ बताएंगे, जिसमें यह भी शामिल होगा कि उस समय आपको कैसे पकड़ लिया गया था।